नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की क्लास में हम देखने वाले हैं शिक्षा का अधिकार RTE 2009 के बारे में संपूर्ण जानकारी आज की इस क्लास में हम देखेंगे दोस्तों। आप अंत तक मेरे साथ बने रहें तो आप RTE 2009 से कैसा भी क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आए आपका कभी गलत नहीं होगा दोस्तों, इसलिए अंत तक बने रहे। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। नए सभी मित्र वीडियो को लाइक शेयर और नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसी के साथ अगर आपको किसी भी टॉपिक में किसी भी प्रकार की दिक्कत आ रही है तो कमेंट करके बताइए, इसी प्रकार से आपके सामने वो टॉपिक में रखने का प्रयास जरूर करूंगा दोस्तों। तो चलते हैं दोस्तों शिक्षा के अधिकार की ओर। देखिए मित्रों, हर एक चीज है जो आपके सामने रखूंगा, बस आपको क्या करना है, हर एक चीज को ध्यान से सुनते जाना है। पहला देखिए, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009, ये अधिनियम जम्मू कश्मीर को छोड़कर संपूर्ण देश में 1 अप्रैल 2010 को लागू किया गया। अब पहला क्वेश्चन आपका यहीं से बन जाएगा, 1 अप्रैल 2010 से निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम है वो कब लागू किया गया संपूर्ण देश में? 1 अप्रैल 2010 को। इस समय दोस्तों जम्मू कश्मीर को छोड़ा गया था, क्योंकि उस समय जम्मू कश्मीर राज्य था। वर्तमान में जम्मू कश्मीर को दो भागों में विभक्त करके केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए हैं वहां पर। तो मित्रों आपको याद ये चीज जरूर रखनी है, क्योंकि इससे सीधा क्वेश्चन एग्जामों में और बहुत एग्जामों में आया हुआ है। आगे देखिए, यह अधिनियम 20 जुलाई 2009 को राज्यसभा में पारित हुआ। तो RTE 2009 है, ये राज्यसभा में कब पारित हुआ था दोस्तों? 20 जुलाई 2009 को। और 4 अगस्त 2009 को यह लोकसभा में पारित हुआ था दोस्तों। दोनों चीजें आपको याद रखनी है मित्रों, क्योंकि इनसे सीधा क्वेश्चन, ये नहीं है कि आप अगर रीट की तैयारी कर रहे हैं तो मैं रीट की बता रहा हूं, किसी भी शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो ये सभी शिक्षक भर्तियों के लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आगे चलिए दोस्तों, आगे देखिए आगे क्या दिया गया है। प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह के संबोधन मात्र से अस्तित्व में आने वाला यह पहला अधिनियम बना। इस अधिनियम के माध्यम से देश की शिक्षा के बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने पर जोर दिया गया था दोस्तों। इस अधिनियम का जो उद्देश्य था वो ये था कि जो हमारी शिक्षा, हमारे देश की शिक्षा का जो बुनियादी ढांचा है उसको मजबूत बनाया जाए दोस्तों। यही इस जो अधिनियम लाया गया, इस अधिनियम का उद्देश्य था। आगे देखिए मित्रों, आगे क्या है। इस अधिनियम के तहत 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का मौलिक अधिकार दिया गया, जो कि छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान के भाग 3 के अनुच्छेद 21 के में के के अंतर्गत आता है। पहला क्वेश्चन, RTE 2009 के अनुसार निःशुल्क या अनिवार्य शिक्षा है वो किन किन उम्र के बालकों को दी जाती है? 6 से 14 वर्ष की। अब बात की जाए कि RTE 2009 है वो संविधान में कौन से संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? तो छियासीवें संविधान संशोधन के। कौन से भाग में जोड़ा गया? भाग नंबर तीन में। कौन से अनुच्छेद में? अनुच्छेद 21 के, के अंतर्गत जोड़ा गया दोस्तों। आगे देखिए, आगे आपके लिए बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है। इस अधिनियम के तहत भारत में शिक्षा का मौलिक अधिकार के रूप में लागू करने वाला विश्व का 135वां देश बना। जो भारत देश है वो शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में लागू करने वाला, जब RTE 2009 लागू हुआ उसके बाद विश्व का 135वां देश बना था जिसके अंदर शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में लागू किया गया था। इस अधिनियम के क्रियान्वयन के लिए जो राशि खर्च होगी उसमें पैंसठ फीसदी राज्य पैंसठ प्रतिशत जो पैंसठ प्रतिशत राशि है वो केंद्र सरकार वहन करेगी और पैंतीस प्रतिशत राशि है वो राज्य सरकार वहन करेगी। लेकिन मित्रों पूर्वोत्तर राज्य है उनके लिए नब्बे प्रतिशत जो राशि है वो कौन करेगी वहन? केंद्र सरकार वहन करेगी और दस प्रतिशत राशि ही वहां के स्थानीय राज्य सरकार है उसको वहन करनी है। तो दो क्वेश्चन बन जाते हैं यहां से, एक तो पूर्वोत्तर राज्यों का, एक शेष राज्यों का। शेष राज्यों में पैंसठ केंद्र पैंतीस राज्य और पूर्वोत्तर में नब्बे केंद्र और दस कौन सा स्थानीय राज्य दोस्तों। आगे देखिए यहाँ पे दोस्तों आपको शॉर्ट में केंद्र पैंसठ प्रतिशत राज्य पैंतीस प्रतिशत, ये तो हो गए सभी राज्यों। लेकिन जब पूर्वोत्तर राज्यों की बात की जाए तो वहां केंद्र तो नब्बे प्रतिशत है, लेकिन जब पूर्वोत्तर राज्य है वो वहां पर दस प्रतिशत राज्य जो राशि है वो वहन करेगा दोस्तों। अब एक एक चीज आगे जो हम चीजें देख रहे हैं ना, विशेषताएं RTE right to education 2009 की जो विशेषताएं देख रहे हैं ना, एक एक विशेषता से क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है मित्रों। समय लगेगा इसमें थोड़ा सा, लेकिन ध्यान से देख लेना, हर भर्ती में एक प्रश्न यहां से आता है इससे, तो एक नंबर की बात है, बने रहे। पहला देखिए, ये अधिनियम 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए या 1 से 8 तक की कक्षा के बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य प्रदान अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने के लिए है। तो पहला तो हो गया, ये क्वेश्चन मैंने पहले बता दिया है, तो ये तो आपको याद है। दूसरे में चलते हैं, इस अधिनियम के तहत सरकारी विद्यालय में निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। तो RTE 2009 के अनुसार जो सरकारी विद्यालय है वहां पर निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी दोस्तों, और निजी विद्यालयों में 25 प्रतिशत सीटें आर्थिक तौर पर कमजोर वर्ग के बच्चों के लिए आरक्षित रखी जाएगी। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था कि rte 2009 के अनुसार निजी विद्यालयों में आर्थिक तौर पर कमजोर वर्ग के बच्चों के लिए कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित है? 25% दोस्तों। तीसरा देखिए, इस अधिनियम के तहत बच्चों को शारीरिक एवं मानसिक रूप से प्रताड़ित या दंडित करना क्या रहेगा? प्रतिबंधित रहेगा। चाहे शारीरिक हो चाहे मानसिक रूप से आप किसी को दंडित करते प्रताड़ित करते हैं तो वो इस अधिनियम के द्वारा क्या कर दिया गया है? प्रतिबंधित कर दिया गया है। आगे चलते हैं, चौथा देखिए, इस अधिनियम के तहत यदि 1 से 5वीं तक का विद्यालय एक किमी यानी 1 किलोमीटर तक और 6 से 8वीं तक का विद्यालय 3 किलोमीटर के दायरे में होना चाहिए। यदि नहीं है तो 3 वर्ष के भीतर विद्यार्थियों को शिक्षा की उचित व्यवस्था करना अनिवार्य है। समझिए दोस्तों, rte 2009 के अनुसार क्या है कि कक्षा 1 से कक्षा 5 तक का जो विद्यालय है वो विद्यालय बच्चे की पहुंच है 1 किलोमीटर के अंदर उसको उपलब्ध करवाना है और 6 से 8वीं कक्षा तक 3 किलोमीटर के अंदर अंदर उपलब्ध करवाना है। अगर ऐसा नहीं है तो 3 वर्ष का समय दिया जा रहा है, उसके अंदर उस बच्चे की शिक्षा की संपूर्ण व्यवस्था सरकार को करनी होगी। आगे देखिए, इस अधिनियम के तहत कोई भी बालक प्रारंभिक शिक्षा पूरी होने से पहले ना तो विद्यालय आने से रोका जाएगा और ना ही विद्यालय से निकाला जाएगा। जब तक उसकी प्रारंभिक शिक्षा यानी 8वीं क्लास तक वो कंप्लीट करता है तब तक किसी बालक को ना तो हम विद्यालय आने से रोक सकते हैं और ना ही विद्यालय से उसको निकाल सकते हैं। इस अधिनियम के तहत प्रारंभिक शिक्षा पूरी होने तक बालक के सीखने का रिकॉर्ड रखना अनिवार्य है। बालक ने क्या सीखा, कब सीखा, कि-, कितना सीखा, ये रिकॉर्ड रखना अनिवार्य रहेगा। आगे चलते हैं दोस्तों, सातवां क्या कहता है, इस अधिनियम के तहत यह प्रावधान है कि यदि कोई विद्यालय विद्यार्थियों से फीस वसूलता पाया गया तो उस विद्यालय पर प्रति विद्यार्थी फीस का 10 गुना तक जुर्माना लगाया जा सकता है। मतलब कि कोई भी, जैसे हम बात करें प्राइवेट स्कूलों की, गैर सरकारी स्कूलों की, तो वहां पर 25% सीटें आरक्षित है ना आर्थिक तौर पर। अगर उनसे कोई विद्यालय फीस लेता पाया गया तो उसको 10 गुना, प्रत्येक विद्यार्थी के हिसाब से 10 गुना जुर्माना लगाया जा सकता है। इस अधिनियम के तहत विद्यालय में प्रवेश लेने के लिए कोई प्रवेश परीक्षा नहीं लेने का प्रावधान है। सुना था पहले कि जब विद्यालय में हम, जो हमारी गैर सरकारी संस्थाएं हैं उनमें प्रवेश लेने जाते थे तो वहां पर क्या होता था, प्रवेश परीक्षा ली जाती थी और उसके अनुसार क्या लिया जाता था, एडमिशन। तो इस जब से ये अधिनियम आया उसके बाद प्रवेश परीक्षा का जो सिस्टम है 25% बालकों के लिए वो खत्म कर दिया है। आगे देखिए, और यही सिस्टम जो सरकारी संस्थाएं हैं उन पर भी लागू है। इस अधिनियम के तहत विद्यार्थी को जन्म प्रमाण पत्र के अभाव में विद्यालय में प्रवेश से रोका नहीं जाएगा। अगर विद्यार्थी के पास जन्म प्रमाण पत्र नहीं है तो ये नहीं है कि उसका आप एडमिशन नहीं लेंगे, आपको उसका एडमिशन लेना होगा दोस्तों। आगे चलिए दसवां देखिए, इस अधिनियम के तहत कोई भी विद्यालय स्थानांतरण यानी टीसी प्रमाण पत्र के लिए किसी भी प्रकार का विलंब शुल्क नहीं लेगा। अगर टीसी आने में देरी होती है तो ये नहीं है कि विद्यालय है जो विलंब शुल्क ले लेगा, नहीं ले सकता है। नेक्स्ट है, इस अधिनियम के तहत प्रत्येक विद्यालय की ये जिम्मेदारी है कि ऐसी समुचित जानकारी समुचित जानकारी जो सरकार व स्थानीय अधिकारियों द्वारा चाही गई हो तो विद्यालय प्रशासन निश्चित रूप से उपलब्ध कराएगा। अगर कोई जो प्रशासन है या सरकार है वो विद्यालय से कोई भी जानकारी लेती है जो rte 2009 के अंतर्गत आती है तो वो विद्यालय को देनी अनिवार्य होगी दोस्तों। इस अधिनियम के तहत प्रत्येक विद्यालय को अधिनियम जारी होने के बाद तीन वर्ष के भीतर इन निश्चित मानकों को पूरा करने के निर्देश दिए गए हैं। तीन वर्ष का जब ये लागू हुआ था ना मित्रों, उस समय तीन वर्ष का समय दिया गया था कि तीन वर्ष के समय, तीन वर्ष की तक आप है ना सभी जो मानक बताए गए हैं इनको लागू अपने विद्यालय में कर लें। आगे देखिए दोस्तों, इस अधिनियम के तहत विद्यालय के विकास, विद्यालय के अनुदान एवं विद्यालय के व्यय आदि का उत्तरदायित्व विद्यालय प्रबंधन समिति एसएमसी का होगा। अब दोस्तों बात करते हैं एसएमसी, विद्यालय प्रबंधन समिति। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और इससे बहुत बार एग्जामों में क्वेश्चन आया है, तो इसके बारे में देख लेते हैं। मित्रों बात करें हम विद्यालय प्रबंधन समिति तो इसके अंदर कुल पंद्रह सदस्य होते हैं। कितने सदस्यों की बात कही गई है? पंद्रह सदस्यों की। उनमें से एक तो होगा अध्यक्ष, एक होगा सचिव, एक होगा कोषाध्यक्ष, तो तीन हो गए, पंद्रह में से तीन गए, बारह बच्चे और बारह होंगे इसके अंदर क्या सदस्य। ये चीज है। लेकिन मित्रों ये चीज तो आप याद रख लेंगे, लेकिन मेन क्वेश्चन बनेगा कि विद्यालय प्रबंधन समिति के अंदर महिलाओं के लिए आरक्षित पद कितने हैं, तो वो है पचास प्रतिशत दोस्तों, याद रखना। देखिए यहाँ पे विद्यालय प्रबंधन समिति में पचास प्रतिशत पद पर महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे। आगे देखिए, प्रारंभिक शिक्षा में शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होगा। जो प्रारंभिक शिक्षा रहेगी उसके अंदर जो शिक्षा दी जाएगी वो मातृभाषा के अंदर दी जाएगी। इस अधिनियम के तहत संपूर्ण प्राथमिक शिक्षा बाल केंद्रित होगी। जो शिक्षा रहेगी वो किस पर केंद्रित रहेगी? बाल केंद्रित रहेगी। और ये का ये क्वेश्चन 2019 के अंदर थर्ड ग्रेड भर्ती में आ चुका है। आगे चलते हैं दोस्तों, अब आगे देखते हैं rte 2009 के अनुसार दोस्तों कुछ बातें जो इंपॉर्टेंट है। पहला देखिए, प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक विद्यार्थी अनुपात एक अनुपात चालीस होगा। बात किसकी कर रहे हैं हम? प्राथमिक विद्यालयों की। तो प्राथमिक विद्यालयों के अंदर जो शिक्षक विद्यार्थी अनुपात होगा वो होगा एक अनुपात चालीस, मतलब चालीस, चालीस विद्यार्थियों पर एक शिक्षक। बात यहां पर करें उच्च प्राथमिक विद्यालयों में तो वहां पर रहेगा एक अनुपात पैंतीस, पैंतीस विद्यार्थियों पर एक शिक्षक। आगे देखिए, अब आ जाती है कि 150 विद्यार्थी हो गए, तो 150 विद्यार्थी होने पर एक प्रधानाध्यापक और पांच शिक्षक होंगे दोस्तों। प्रारंभिक शिक्षा प्रति सप्ताह कम से कम 45 कालांश अनिवार्य है। प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत क्या है मित्रों, प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत जो शिक्षक है उसको प्रति सप्ताह 45 कालांश लेना अनिवार्य है। कक्षा एक से पांच तक कुल कार्य दिवस 200 होंगे और कुल कालांश कितने होंगे, 800 होने चाहिए। जो एक साल के अंदर कार्य दिवस रहेंगे कक्षा एक से पांच तक वो 200 और कुल कालांश एक से पांच तक वो होंगे 800 दोस्तों। बात करें कक्षा 6 से 8 के लिए तो कुल कार्य दिवस तो रहेंगे 220 और कुल कालांश रहेंगे उनके 1000 दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों। आगे देखिए, आगे है मित्रों, कक्षा 6 से 8 तक शैक्षणिक वर्ष 220 कार्य दिवस निर्धारित है, जो हमने ऊपर देख लिया है। एक शिक्षक प्रति सप्ताह 45 घंटे कार्य करेगा, 45 कालांश लेगा दोस्तों। 6 से 8 तक विद्यार्थी शिक्षक अनुपात 35 अनुपात एक होगा। प्राथमिक स्तर पर 40 बच्चों पर एक अध्यापक होगा दोस्तों। ये था हमारा RTE 2009। एक बार कमेंट करके बता दें कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। अब अगर आपको किसी भी मनोविज्ञान के किसी भी टॉपिक में दिक्कत है तो मित्रों कमेंट करें, सर हमें इस टॉपिक में टॉपिक में दिक्कत है, उसको इसी प्रकार शॉर्ट में आपके सामने रखने का मैं प्रयास जरूर करूंगा दोस्तों। और इनकी अगर आप पीडीएफ है वो पीडीएफ से इनको पढ़ना चाहते हैं तो Kuchaman online classes app Play store से download कर लें। वहां पर स्टोर के अंदर आपको मिल जाएगा साइकोलॉजी शिक्षा मनोविज्ञान का फोल्डर। वहां पर आप नाम मात्र के चार्ज के साथ संपूर्ण साइकोलॉजी महत्वपूर्ण प्रश्न देख सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।